हरे कृष्णा, satvik rasoi में आपका स्वागत है। मैं Premda Devi Dasi आज बनाने जा रही हूँ तिल गुड़ लड्डू। तिल और गुड़ ठंडी के सीज़न में खाना चाहिए और तिल और गुड़ हेल्थ के लिए अच्छे भी होते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं तिल गुड़ लड्डू बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग तिल को सेक लेते हैं। इसके लिए मैं पैन गरम करने जा रही हूँ। ये जो तिल है ये हमें देसी तिल यूज़ करना है। जो पॉलिश वाला तिल होता है वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, इसके लिए मैं देसी तिल यूज़ कर रही हूँ और मैंने दो कप तिल लिया है। पैन हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम तिल डालेंगे। तिल को हमें एकदम लाइट ऐसे भी भूनना है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा रेड कर देंगे तो वो उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसके लिए कम गैस पे ऊपर ही हमें उसे भूनना है। अभी हमारा तिल थोड़ा सिकने लगा है, इसे हम थोड़ी देर और इसे भूनेंगे। हमारा तिल अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से भुन चुका है, बहुत ज़्यादा रेड भी नहीं हुआ है और एकदम वाइट भी नहीं है, अच्छे से भुन चुका है। तो हमारा तिल अभी भुन के रेडी है और हम इसके लिए अभी गुड़ को मेल्ट करेंगे। ये जो गुड़ है ये मैंने देसी गुड़ लिया है, तो जो देसी गुड़ होता है इसमें केमिकल्स नहीं होते हैं, इसके लिए मैं यही गुड़ यूज़ कर रही हूँ। तो इसके लिए हम लोग पैन गरम करेंगे। पैन में थोड़ा सा घी डालेंगे। घी जो है, घी डालने से जो लड्डू है उसमें थोड़ी चमक आती है, शाइन हो जाते हैं, थोड़े से लड्डू दिखने में अच्छे लगते हैं। इसके लिए हम लोग घी का यूज़ करते हैं और थोड़ा खुशबू भी अच्छा आता है। थोड़ा ही लेंगे, ज़्यादा नहीं। घी गर्म हो चुका है, मैं इसमें गुड़ डालने जा रही हूँ। गुड़ को हमें गैस सिम करके ही उसको मेल्ट करना है, बहुत फास्ट करेंगे तो गुड़ जल सकता है।
ये जो गुड़ हमने लिया है ये हमें तिल से थोड़ा ही कम लेना है, तो वो लड्डू अच्छा बनेगा और सॉफ्ट बनता है। गुड़ अभी हमारा मेल्ट होने लगा है, इसे थोड़ी देर और मेल्ट करेंगे तो पूरा मेल्ट हो जाना चाहिए। तो अच्छे से अभी गुड़ मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें तिल मिलाएंगे। गुड़ और तिल को एक साथ चलाते रहना है और साथ ही इसमें हम लोग थोड़ा सिंगदाना पाउडर डालेंगे। तो तिल के साथ में सिंगदाने का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और थोड़ा काजू मैंने बारीक किया है वो भी डालेंगे। और इलायची पाउडर है, थोड़ा इलायची पाउडर ऐड करेंगे और इसे चलाएंगे। और अभी हमें गैस बंद कर देना है, उसके बाद में चलाना है। अगर ज़्यादा देर तक ये गैस पे रहेगा और गुड़ गर्म होता रहेगा तो लड्डू हमारा कड़क हो जाएगा। इसके लिए हमें इसे गैस तुरंत बंद करना पड़ेगा। अभी हमारा तिल, गुड़ और जो सिंगदाना पाउडर हमने सब जो मिलाया है वो सब मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब हम इसे डिश में निकाल लेते हैं। डिश में निकालने से ये जल्दी ठंडा हो जाएगा और लड्डू बनाने में इजी होगा। थोड़ा गर्म है पर हमें इसे बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने देना है, हमें तुरंत इसका लड्डू अभी बनाना है। हम थोड़ा पानी का हाथ लगाएंगे जिससे कि ये गर्म बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा हाथ पे, और हम इसका लड्डू बना देंगे। अभी इजीली बन जाता है और थोड़ी देर हम इसे बना के रखेंगे तो ये ठंडा भी हो जाएगा। तो हमारा लड्डू बन के प्लेटिंग होके रेडी है। अब हम इसे तुलसी पत्ता रख के भगवान को भोग लगाएंगे। तो makar sankranti में आप भी ये लड्डू ज़रूर बनाइए और अपने परिवार के लोगों को खिलाइए। और आज का किचन टिप है, जब हम तिलगुड़ बनाते हैं तो जो गुड़ है वो कढ़ाई में चिपक जाता है, तभी हम उसे थोड़ा सा गर्म पानी डाल के निकालेंगे तो इजीली निकल जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ देखते रहिए satvik rasoi, क्योंकि जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन। हरे कृष्णा।
तिल गुड़ लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए तिल दो कप, घी एक छोटा चम्मच, गुड़ डेढ़ कप, सिंगदाना का पाउडर पाँच छोटा चम्मच, बारीक कटे हुए काजू दो बड़े चम्मच, इलायची पाउडर दो बड़े चम्मच और पानी। एक पैन में तिल को भून ले और एक बाउल में निकाल ले। एक पैन में घी गरम कर ले, फिर उसमें गुड़ डाले और धीमी आंच पर लगातार हिलाते रहे जब तक गुड़ पूरी तरह पिघल ना जाए। फिर उसमें भुना हुआ तिल, सिंगदाना का पाउडर, बारीक कटे हुए काजू और इलायची पाउडर डालें और अच्छे से मिला लें। गैस बंद कर ले और इस मिश्रण को एक प्लेट में निकालकर थोड़ा सा ठंडा होने दें। ठंडा होने पर हाथों पे थोड़ा सा पानी लगाकर इसके छोटे-छोटे लड्डू बना ले। हमारे तिल गुड़ लड्डू तैयार है।